Boruto two blue vortex के चैप्टर थ्री में हमने देखा कि बोरुतो हमारा मजाक नहीं कर रहा था जब उसने कहा था कि वो कोड को बहुत ही आसानी से डिफीट कर सकता है। यहाँ इस चैप्टर में बेस बोरुतो ने karma activated no limiters code को uzuhiko rasengan से जैसे ही हिट किया, वैसे ही हमें यहाँ पता चल जाता है कि how much it hurt him. Code यहाँ अपने करंट फॉर्म में जीकेन से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और इसी से अगर हम कंपेयर करें तो बोरुतो हमारा अपने बेस फॉर्म में इसी के आसपास वाले लेवल में है, जिसका मतलब यह है कि हमारे बोरुतो का base form is even stronger than six path Naruto and Rinnegan Sasuke. और इसी चैप्टर में हम बोरुतो को बहुत ही आसानी से कोड का हर एक अटैक डॉज करता देखते हैं जब uzuhiko ऑन होता है। यहाँ इसे देख कोड बोलता है कि बोरुतो का मूवमेंट एक अलग ही लेवल में है, जहाँ वो कोड के अटैक्स को बहुत ही आसानी से डॉज कर रहा है and within an blink of an eye Boruto हमारा कोड के सामने से उसके पीछे पहुंच जाता है। वहीं अगर हम कोड को साइड में रखें तो बोरुतो हमारा बेस कवाकी के अटैक को भी बहुत ही आसानी से डॉज करता है। यहाँ अगर हम ध्यान दें तो कवाकी एक फ्रोजन टाइम डायमेंशन में बहुत ही आसानी से मूव कर सकता है और इसी को देख लोग बिलीव करते हैं कि बेस कवाकी का फीट एक इन्फिनिट स्पीड में है और हमारे बोरुतो ने इसी कवाकी का एक डेडली अटैक को डॉज कर लिया। और यहीं पे अगर हम uzuhiko rasengan के पावर की बात करें तो डेमन इसी चैप्टर में स्टेट करता है कि प्लेनेट हिलने लगा था after Boruto hit code with the Uzuhiko Rasengan और डेमन को ये देखने में बहुत ही मजा आ रहा था। यहाँ डेमन का हैप्पी फेस हमें ये साफ साफ बताता है कि बोरुतो हमारा अब डेमन के लेवल के आसपास है। वहीं दूसरी तरफ बोरुतो भी कोड को एक्सप्लेन करता है कि प्लेनेट में जो चक्रा होता है मेरा रसेंगान उसी प्लेनेट के रोटेशन को एब्जॉर्व करता है और यही है uzuhiko जो अभी तुम्हारे शरीर में घूम रहा है और ये कभी नहीं रुकने वाला। बिल्कुल वैसे ही जैसे एक प्लेनेट कभी उसका रोटेशन नहीं रोकता। बोरुतो यहाँ कोड को ये भी बोलता है कि uzuhiko rasengan का डैमेज लॉन्ग लास्टिंग होगा, जहाँ प्लेनेट का रोटेशन रुकने से पहले कोड का लाइफ खत्म हो जाएगा। प्लस यही है बोरुतो का रसेंगान का ट्रू हॉरर।